Hello friends, welcome to Rolly's Kitchen lifestyle. तो आपने आलू और करेले और प्याज के साथ करेले तो बहुत बनाए होंगे, पर मैं आज आपको चने के साथ करेले की सब्जी बनाने बता रही हूँ, जो बहुत ही यूनिक है और स्वाद में तो इतनी मज़ेदार है कि आप हमेशा इसे बनाकर खाना पसंद करेंगे। तो चलिए बनाते हैं चना और करेले की सब्जी। ये हमने करेला लिया है, आधा किलो के करीब करेला है और ये बड़े वाले करेले हैं, इसमें कड़वापन थोड़ा कम होता है, इसलिए मैं इसे यूज़ कर रही हूँ। ये चना मैंने ले लिया है, इसे रात भर भिगो कर रखा था एक कटोरी के करीब। दो बड़े प्याज हमने ले लिए हैं और पहले हमें इसकी कटिंग करनी है सब्जियों की। तो करेला देखिए हमने इस तरह से स्लाइस में कट कर लिया है। अगर आपको बहुत ज़्यादा कड़वे लगते हैं तो आप नमक डालकर आधे घंटे के लिए छोड़ दीजिए और उसके बाद इसकी सब्जी बनाइए। मैं ऐसे ही यूज़ कर रही हूँ। और दो बड़े प्याज जो हमने लिए थे उसे भी इस तरह से स्लाइस में कट कर लिया है। तो चलिए चलते हैं अब सब्जी बनाने के लिए। सबसे पहले हमने ले लिया कढ़ाई, इसमें तेल गरम कर लिया है। सरसों का तेल यूज़ कीजिए, सरसों के तेल से ये सब्जी बहुत ही स्वादिष्ट बनती है। किसी भी भुजिया सब्जी में सरसों का तेल यूज़ करने से वो चिपकती भी नहीं है और स्वाद में भी बहुत चटपटापन आता है। तेल हमारा गर्म हो गया है, इसमें हमने डाल दिए अपने चने जो हमने रात भर भिगो कर रखे थे। और साथ ही साथ हम इसमें डाल लेंगे करेला जो हमने स्लाइस में कट करके रखा था। और अब हमें इसे अच्छे से मिला लेना है। तो फ्लेम हाई रखिएगा ताकि इसमें का पानी सब सूख जाए और चने तो हमारे भीगे हुए हैं, वो क्रिस्पी हो जाएँगे और करेला जो है वो हमारा पक जाएगा। तो करेला के पकते तक हमें इसे इस तरह से पकाना है और ढक्कन बिल्कुल न लगाइएगा, खुले में ही पकाइए, करेला अपने आप पक जाएगा। स्वाद अनुसार इसमें नमक डाल दीजिए और एक चम्मच के करीब आप इसमें हल्दी डाल लीजिए और बस इसे अच्छे से मिलाइए। अच्छे से चलाते हुए हम दोनों करेला और चना को अच्छे से भून लेंगे। तो करेला अब हमारा पूरी तरह पक चुका है। अब हम इसमें डालेंगे प्याज जो हमने स्लाइस करके रखे थे। प्याज भी हम इसमें अच्छे से मिला लेंगे। फ्लेम हमें हाई ही रखनी है और उसी तरह से चलाते हुए हमें प्याज को भी पकाना है। प्याज हम इसलिए बाद में डालते हैं क्योंकि चना और करेले के साथ अगर हम प्याज डालेंगे तो प्याज थोड़े ज़्यादा जल से जाते हैं, टेस्ट अच्छा नहीं आता है। इसलिए चना और करेला पहले पका लीजिए, उसके बाद आप इसमें प्याज डालिए। अब प्याज को भी हमें भूनना है। थोड़े सूखे मसाले डालेंगे तो धनिया पाउडर और लाल मिर्च का पाउडर सिर्फ मैं डाल रही हूँ, ज़्यादा मसालों का यूज़ मैं इसमें नहीं कर रही हूँ। सिर्फ इन दो मसालों से ही हमारी सब्जी बहुत ही अच्छी बन जाएगी। इन्हें भी अच्छे से मिलाइए और अब अब फ्लेम आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं, पर थोड़ी ज़्यादा फ्लेम पर ही ये सब्जी अच्छी सी क्रिस्प होती है, तो बार बार चलाते हुए ही आपको बनाना पड़ेगा। इस तरह से अच्छे अच्छे चला लीजिए। देखिए हमारा चना, करेला, प्याज सब बिल्कुल पक सा चुका है और चने हमारे एकदम क्रिस्पी से हो चुके हैं, प्याज भी पक गया है।
बस इसी तरह अच्छे से चलाते हुए आप अच्छा सा इसे भून लीजिए। इस सब्ज़ी को बनाने में थोड़ा टाइम लगता है। तो फ्रेंड्स, मेरी रेसिपी अगर आपको पसंद आएगी तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक कीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। कमेंट बॉक्स पर ज़रूर बताइएगा आपको रेसिपी कैसे लगी। तो अब हम इसमें डाल देंगे एक नींबू। तो गोटा नींबू हमें नहीं डालना है, इसमें हमें नींबू का रस नींबू का रस डालने के बाद अच्छे से मिला लीजिए और तैयार है हमारे चने और करेले की सब्ज़ी। यकीन मानिए फ्रेंड्स, आपके बाद आपके घर में जब भी करेला आएगा, आप चने भिगाना बिल्कुल नहीं भूलेंगे और इस सब्ज़ी को आप बहुत ज़्यादा एंजॉय करेंगे। Thanks for watching.